Kal Ka Market Kaisa Rahega, क्या कल के दिन मार्केट गैप अप या फिर गैप डाउन या फिर फ्लैट खुलेगी, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर OPTION TRADING TECHNICAL ANALYSIS में। तो फटाफट से लाइक कर दे, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए बात कर लेते हैं कल के दिन हमने क्या डिस्कशन किया था और उसके बाद हम कल का ट्रेड प्लान करेंगे। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे निफ्टी 50 और उसके बाद बैंक निफ्टी और फिर निफ्टी देखेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हम निफ्टी 50 के चार्ट के ऊपर हैं। आज के दिन क्या हुआ, आज के दिन निफ्टी 50 फ्लैट ओपनिंग हुई और मैंने आप लोगों को यहां पर एक लेवल दिया था। मैंने कहा था हम यहां पर कॉल बाय करेंगे निफ्टी 50 के अंदर 19,920 के ऊपर हम यहां पर क्या करेंगे, कॉल बाय करेंगे। क्या हमारे कंडीशन को यहां पर निफ्टी 50 के अंदर फुलफिल किया कि नहीं किया? अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देख सकते हैं। अब चलिए बिना देरी करते हुए कल का ट्रेड प्लान करते हैं। अब जो हमारा निफ्टी 50 के अंदर इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है 20,040 का जो ये लेवल है, बहुत ही इंपोर्टेंट लेवल है ये। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के ऊपर 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 20,100 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को यहां पर ब्रेक डाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है, क्योंकि एक साइकोलॉजी का लेवल है। अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो इस लेवल से प्रॉफिट बुकिंग और फ्रेश सेलर एक्टिव होते को दिख सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये 19,969 का, अगर यहां पर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर कंसोलिडेट करके और इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी, जो कि लेवल है 20,040 का, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा निफ्टी 50 के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है 930 का जो ये लेवल है बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये। अब मान लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 19,880 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब जो हमारा बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है 46,270 का जो ये लेवल है बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 46,360 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है, जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि लेवल है 46,171 का, अगर यहां पर फ्लैट खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल को टच करने जाएगी और यहां पर जब दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर से पुट बाय कर सकते हैं, या फिर इस लेवल पर कंसोलिडेट करके और इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और 100 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। ये दोनों ही कंडीशन में आप लोगों को 100 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है 46,080 का जो ये लेवल निकल के आ रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा पैंतालीस हजार नौ सौ सत्तर का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब जो हमारा फिन निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है बीस हजार छह सौ चालीस का जो ये लेवल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के ऊपर 30 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 20,700 का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद, जो कि लेवल है 20,640 का, और इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को यहां पर ब्रेक डाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि आज का क्लोजिंग है बीस हजार पांच सौ उनासी का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब जो हमारा फिन निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है बीस हजार पांच सौ तीस का जो ये लेवल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी के अंदर एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल को दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 20,450 का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं निफ्टी 50, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।